Hello everyone, ZN classes में आपका स्वागत है। आज हम पढ़ने वाले हैं acetic acid to acetaldehyde. आज हम एसिटिक एसिड से एसिटल्डिहाइड को बनाएंगे। तो सबसे पहले आज हम लिखते हैं एसिटिक एसिड का फॉर्मूला। ये होगा C H three C O O H और इससे हमें बनाना है एसिटल्डिहाइड। एसिटिक एसिड से एसिटल्डिहाइड बनाने के लिए सबसे पहले इसकी रिएक्शन P C L five के साथ कराएंगे और जब पी सी एल फाइव की अभिक्रिया एसिटिक अम्ल के साथ कराई जाती है तो सबसे पहले P O C L three release होगा, P O C L three, P O C L three निकल जाएगा और एच सी एल रिलीज़ होगा। अब जो यहाँ पर बचेगा वो होगा सी एच थ्री और ये बचा है सी। अब एक ओ तो रिलीज़ हो चुका है पी के साथ में, एक ओ बचा हुआ है। अब यहाँ पे पांच जो क्लोरीन थे वो तीन यहाँ पर P O C L three के साथ निकल गए, एक निकल गया सी एल के साथ में, तो यहाँ पर केवल बचा है एक सी एल और जो यहाँ का एस था वो एक सी एल के साथ में निकल चुका है। तो हमें मिला है C H three C O C L और इसका नाम है एसिटिल क्लोराइड, एसिटिल क्लोराइड। और एसिटिल क्लोराइड का जब अपचयन कराया जाता है P D B A S O four की उपस्थिति में, तब ये C H three C H O में चेंज हो जाता है और इसी को कहते हैं एसीटल्डिहाइड और इसका दूसरा नाम है एथेनॉल। ये हो गया नीचे आई यू पी सी नेम, ऊपर हो गया जनरल। इसी प्रकार से एसिटिक अम्ल का जो आई यू पी सी नेम है वो है ethanoic acid, ethanoic acid. आज हमने ethanoic acid यानी एसिटिक अम्ल से एसिटल्डिहाइड यानी कि एथेनल बनाया है। इसे बनाने के लिए हमने C H three C O H की अभिक्रिया सबसे पहले पी सी एल फाइव के साथ कराई, जिसकी वजह से हमें एसिटिल क्लोराइड मिला, जिसका हमने P D B S O four की उपस्थिति में अपचयन कराया, तब हमें एसिटल्डिहाइड प्राप्त हुआ। मुझे उम्मीद है आपकी वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।